नमस्कार दोस्तों, राठौर साइंस क्लास में आपका स्वागत है। मैं विनीत राठौर आज आपके लिए लर्निंग एबिलिटी और अधिगम से संबंधित क्वेश्चन लेके आया हूँ, जो आपके लिए महत्वपूर्ण होने वाले दोस्तों। और अधिगम से संबंधित क्वेश्चन जो होते हैं आपके प्रत्येक यूपी टेट हो, CTET हो, supertet हो, उन सभी एग्जाम में इसमें से कम से कम पाँच से सात क्वेश्चन के बीच में आपको मिलता है, और जिसमें कई तरह के कई वैज्ञानिक हैं और उन वैज्ञानिक के कथन भी पूछे जाते हैं। तो आइए दोस्तों, हम लोग शुरू करते हैं आपका शिक्षण अधिगम के सिद्धांत तथा उससे संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न, महत्वपूर्ण तथ्य तथा महत्वपूर्ण वैज्ञानिकों के बारे में। और इसके पहले दोस्तों, यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे हमारे द्वारा डाले गए समस्त नोटिफिकेशन वीडियो के आपको प्राप्त होते रहें। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं अधिगम क्या होता है। अधिगम मतलब होता है दोस्तों, अगर हम बात करें तो लर्निंग। लर्निंग मतलब होता है सीखना, और आप जानते हैं कि सीखना क्या है, जीवन पर्यंत चलने वाली एक प्रक्रिया है। क्या है दोस्तों, ये जीवन पर्यंत चलने वाली एक प्रक्रिया है, और जिसे हम लोग क्या कहते हैं, लर्निंग कहेंगे, और उसी को अधिगम कहते हैं। तो अधिगम या सीखना सतत। और दूसरी बात यह है दोस्तों कि जो लर्निंग हमारा है, ये लर्निंग जो जीवन जीवन पर्यंत चलती रहती है, इस जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया को हम लोग क्या कह सकते हैं, इसे हम व्यापक भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं, व्यापक भी कह सकते हैं, क्योंकि यह व्यापक स्तर पर होती है। और आप जानते हैं ये व्यापक स्तर पर होने वाली जो प्रक्रिया है वो एक तरह क्या है, लर्निंग है। तो दोस्तों यहाँ पर चलिए देखते हैं कि वैज्ञानिकों ने इसके बारे में क्या कहा है कि अधिगम या सीखना सतत, व्यापक एवं जीवन पर्यंत चलने वाली एक महत्वपूर्ण प्रक्रिया है। विलियम वुडवर्थ कहते हैं कि वुडवर्थ के अनुसार सीखना विकास की क्या है, प्रक्रिया है। आ, विकास की प्रक्रिया मतलब है कि व्यक्ति तब तक सीखता है जब तक उसका विकास होता रहता है, तब तक व्यक्ति सीखता रहता है, और यह एक जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। स्किनर के अनुसार सीखना व्यवहार में उत्तरोत्तर सामंजस्य की प्रक्रिया है। जो व्यक्ति सीखता है, जो कोई व्यक्ति अगर कोई भी कार्य सीखेगा तो उसके व्यवहार में उस सीखे हुए कार्य की झलक दिखाई देती है, अर्थात वो अपने व्यवहार में उसके सामंजस्य स्थापित होने लगता है। तो स्किनर ने कहा कि सीखना व्यवहार में उत्तरोत्तर सामंजस्य की प्रक्रिया है। जी जे पी गिलफर्ड कहते हैं कि व्यवहार के कारण व्यवहार में परिवर्तन ही क्या है, सीखना है। हम कब किसी भी व्यक्ति के साथ कोई व्यवहार करते हैं, यदि अच्छा व्यवहार करेंगे तो भी हमारे व्यवहार में परिवर्तन होगा, वही हमारा सीखना। या कोई बुरा व्यवहार करेंगे तो उससे भी हमारे व्यवहार परिवर्तन होगा, उससे हम क्या करते हैं, कुछ और भी चीज़ें सीखते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है दोस्तों, काल, काल्विन के अनुसार पहले से निर्मित व्यवहार में अनुभवों द्वारा परिवर्तन को अधिगम कहते हैं। पहले से जो व्यवहार निर्मित है मैंने बनाया है, उसमें आपके अनुभव के द्वारा आपने जो परिवर्तन किया उस आपने बनाए बने व्यवहार में, उसे क्या कहेंगे दोस्तों? लर्निंग कहते हैं, अधिगम कहते हैं। उसके बाद दोस्तों देखिए कि थॉर्नडाइक कहते हैं कि अमेरिका के, थॉर्नडाइक पहले बात तो ये समझ लीजिए कि अमेरिका के कहाँ थे? अमेरिका के प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक थे और उन्होंने सीखने कुछ नियमों को खोज किया है, ठीक है। थॉर्नडाइक के जो तीन महत्वपूर्ण सीखने के नियम है दोस्तों, वो पहला क्या है आपका? तत्परता का नियम। क्या है? तत्परता का नियम है। दूसरा दोस्तों अभ्यास का नियम, अभ्यास का नियम। और तीसरा क्या है दोस्तों? प्रभाव का नियम। ये तीन नियम होते हैं और किनके हैं? ये तीन नियम थॉर्नडाइक के हैं। और उसके बाद थॉर्नडाइक के जो तीन नियम हैं, इन तीन नियम देखिए, जैसे जो प्रभाव का नियम है, हम अपने द्वारा किसी सीखे हुए या फिर जो भी सीखेंगे क्या, जब किसी भी कार्य को लगातार अभ्यास करेंगे उसका, तो वो कार्य हम क्या करेंगे? सीख जाएंगे। जब सीख जाएंगे तो उसका जो प्रभाव होगा वो क्या होगा? प्रभाव का नियम बताएगा। शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत को पावलोव का सिद्धांत भी कहा जाता है। शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत किसको कहा जाता है दोस्तों? पावलोव का सिद्धांत भी कहा जाता है। इसका जो पावलोव थे दोस्तों, एक रूसी वैज्ञानिक हैं। क्या है? एक रूसी वैज्ञानिक हैं, ये रूस के रहने वाले थे। और पावलोव ने देखिए कुत्ते पे अपना अध्ययन किया था। किस पे? कुत्ते पर अध्ययन किया था। और ऐसी कोई प्रक्रिया जो अनुक्रिया की संख्या में वृद्धि करती है पुनर्बलन कहलाती है। पुनर्बलन को हम लोग कहते हैं स्टिमुलस कहते हैं। मतलब आप कोई काम कर रहे हैं, वो कार्य करने में अगर आपकी पावर और अधिक बढ़ जाए या आप ज़्यादा काम कर देंगे तो वो ज़्यादा काम किसी न किसी स्टिमुलस के अगेंस्ट करेंगे, वही आप क्या कहलाएगा? पुनर्बलन कहलाता है। मानव द्वारा सीखे हुए अधिकांशतः व्यवहार की व्याख्या हम क्रिया प्रसूत अनुबंधन के सहयोग से कर सकते हैं। स्किनर कहते हैं कि ऐसे सर्वाधिक, स्किनर जो है एक सर्वाधिक प्रभावशाली वैज्ञानिक है जिन्होंने सीखने में क्रिया प्रसूत अनुबंधन स्टिमुलस रिस्पॉन्स थ्योरी की भूमिका का सबसे ज़्यादा पक्षधर, सबसे ज़्यादा पक्ष लिया है। और स्किनर ने प्रयोग किस जानवर पर किया था दोस्तों? तो स्किनर ने सब चूहे पर सबसे ज़्यादा प्रयोग किया था और सबसे पहला प्रयोग किया था। जबकि पियाजे ने अपना एक अलग विकास सिद्धांत बताया था, जिसे हम लोग कहते हैं संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत बताते हैं। संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत किसने बताया? पियाजे ने। यह मानव बुद्धि की प्रकृति एवं उसके विकास से संबंधित एक विशद सिद्धांत है। पियाजे का मानना था कि व्यक्ति के विकास में उसका बचपन, व्यक्ति के विकास में क्या दोस्तों, उसका एक बचपन एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। पियाजे का सिद्धांत विकास अवस्था सिद्धांत भी कहलाता है। अर्थात यह कैसा सिद्धांत है? विकास की अवस्था का सिद्धांत है। और इसमें हम लोग करके सीखने में व्यक्ति किसी कार्य को स्वयं करने का अभ्यास करता है और यह करके सीखने में हमारा विकास अवस्था सिद्धांत भी आता है।
व्यक्ति स्वयं घटनाओं का निरीक्षण करके नवीन बातों को भी सीखता है, जिसके साथ जैसे जैसे मान लो बालक कोई है, कोई बालक अगर वो एक बार साइकिल चलाते वक्त गिर जाता है, जब साइकिल चलाते वक्त गिरेगा तो उसके साथ घटना क्या होगी, स्वयं हुई। अब अगली बार जब काम करेगा, अगले बार साइकिल चलाएगा तो अपने आप को ध्यान में रखेगा और वो साइकिल चलाना सीख जाता है। अधिगम का जो वक्र होता है वो चार प्रकार के हो दोस्तों। अधिगम के वक्र कितने प्रकार के होंगे? चार। पहला होता है सरल रेखीय वक्र, दूसरा होता है उन्नतोदर वक्र, तीसरा नतोदर वक्र और चौथा क्या है, मिश्रित वक्र होता है। सीखना जब स्थिर हो जाता है दोस्तों, सीखना जब स्थिर हो जाता है तो उसे हम कहते हैं अधिगम का पठार। अर्थात जब व्यक्ति कोई भी नया चीज़ नहीं सीख पा रहा है तो क्या होगा, वो लर्निंग के प्लेटू पे आ जाता है, अधिगम के पठार पे आ जाता है, अर्थात किसी भी प्रकार का कोई अधिगम नहीं हो रहा है। थॉर्नडाइक ने बिल्लियों पर, चूहों पर तथा मुर्गियों के ऊपर अनेक प्रयोग करने के उपरांत सीखने का संबंधवाद अर्थात उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत प्रस्तुत किया था। आइए दोस्तों, इससे संबंधित हम लोग कुछ प्रश्नों को ध्यान, कुछ प्रश्नों को सॉल्व करते हैं और यहाँ पर मैं आपको तीस प्रश्न प्लस तीस प्रश्न, दो सेट हैं, इन दोनों सेट को एक साथ कराऊंगा। कुल मिलाकर आपको यहाँ पे साठ प्रश्न करने को मिलेंगे। और दोस्तों, वीडियो अगर अच्छा लग रहा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ में और सब्सक्राइब भी करें, जिससे सभी को इसका फ़ायदा मिल सके। और दोस्तों, आपका एग्ज़ाम 28 नवंबर को होना है और जब तक हमें कोई विशेष नोटिफिकेशन या पीएनपी के द्वारा जब तक हमें कोई नोटिफिकेशन नहीं मिल जाता है तब तक आप किसी दूसरे के बात को मत मानें और अपने तैयारी करते रहें। आपका एग्जाम 28 नवंबर को ही होना है। चलिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन है, देखिए पहला क्वेश्चन है यहाँ पे कि उपचारात्मक शिक्षण किस प्रकार के बालकों के लिए उपयोगी है। जब हम बात करेंगे उपचारात्मक शिक्षण के लिए दोस्तों, तो उपचारात्मक शिक्षण किनके लिए उपयोगी होता है? शैक्षिक रूप से पिछड़े बालकों के लिए उपयोगी होता है। इसीलिए आप देखेंगे स्कूलों में अलग से एक्स्ट्रा क्लास चलाई जाती है उन बालकों के लिए जो बालक थोड़ा से पिछड़े होते हैं, उन पे ज़्यादा ध्यान दिया जाता है और उनसे उनके बारे में यह जानकारी प्राप्त करने की कोशिश की जाती है कि उनके पिछड़े होने के लिए क्या जिम्मेदार है और अगर वो पिछड़े हुए हैं तो उनको कैसे अन्य बालकों के समान के समान लाया जा सकता है। तो यहाँ सही उत्तर हो जाएगा शैक्षिक रूप से पिछड़े बालकों के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे हम लोग दोस्तों। नेक्स्ट है, सीखने में जब समस्या का समाधान अचानक आ जाता है तो उसे कौन सा सिद्धांत कहते हैं? अंतर्दृष्टि का सिद्धांत, बारंबारता का सिद्धांत, तत्परता का सिद्धांत और अनुकूलन का सिद्धांत। तो सही उत्तर होगा अंतर्दृष्टि का सिद्धांत। अंतर्दृष्टि मतलब ये होता है कि अचानक से कोई विचार आपके दिमाग में आए और वह विचार आपकी समस्या का समाधान कर जाए, वो क्या कहलाएगा? अंतर्दृष्टि सिद्धांत कहलाएगा। जबकि बारंबारता का सिद्धांत जो होता है दोस्तों, एक ही कार्य को बार बार करने से होता है। अनुकूलन सिद्धांत ये होता है कि हम किसी भी माहौल में रहते हैं तो उस माहौल के सभी आवश्यक जो क्रियाकलाप होते हैं उसके अपने आप को अनुकूलित कर लेते हैं। और तत्परता का सिद्धांत ये होता है कि जो आप काम किसी भी प्रश्न के उठने के पहले तुरंत ही करें, वो आपका तत्परता का सिद्धांत होता है, इसमें आपको एक्टिव रहना पड़ता है। तो यहाँ सही आंसर क्या होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर तीसरा है कि किसी, किस शिक्षण पद्धति में प्रथम बार बच्चों को लिखकर सिखाने की क्रिया में मांसपेशियों के संतुलन पर जोर दिया जाता है। देखिए दोस्तों, जब हम यहाँ पहला क्या खेल पद्धति, दूसरा मॉन्टेसरी पद्धति, तीसरा करके सीखना और चौथा ह्यूरिस्टिक पद्धति। तो यहाँ आपका सही उत्तर होगा दोस्तों मॉन्टेसरी पद्धति, यहाँ पे सही उत्तर आपका हो जाएगा। अब ये बताइए मॉन्टेसरी पद्धति क्यों सही हो जाएगा? क्योंकि मॉन्टेसरी पद्धति किन के लिए हो दोस्तों? मॉन्टेसरी पद्धति दिव्यांग बच्चों के लिए होता है, जिसमें उन्हें ब्रेल लिपि के द्वारा जब ब्रेल, जब तक उनके मांसपेशियों का बैलेंस नहीं बनेगा तब तक ब्रेल लिपि में लिखे अंकों को नहीं पढ़ पाएंगे। इसलिए जब पहली बार उनको पढ़ाया जाता है तो ब्रेल लिपि के माध्यम से मॉन्टेसरी पद्धति में हम मांसपेशियों को संतुलन पर जोर देते हैं। क्वेश्चन नंबर चौथा कि शिक्षण कौशल एक विशेष अनुदेशन क्रिया है जिसका प्रयोग अध्यापक अपनी कक्षा में करता है, यह कथन किसका है? तो यह कथन दोस्तों क्या है, सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी गेज का है। गेज ने यह कहा है कि शिक्षण कौशल एक विशेष अनुदेशन क्रिया है जिसका प्रयोग अध्यापक अपनी कक्षा में करता है, यह कथन गेज ने दिया है। तो राइट आंसर होगा option number C. Question number five है कि संश्लेषण विधि में, संश्लेषण विधि में क्या होता है कि हम किसी वस्तु या तथ्य को विभिन्न घटकों में वियोजित कर लेते हैं, फिर एक एक समस्या का समाधान करते हैं। हम तथ्यों को इकट्ठा करते हैं जिससे वस्तु भी वास्तविक स्थिति की ज्ञात की जा सके। अज्ञात से ज्ञात की ओर गमन करते हैं ताकि अवधारणा का निर्माण कर सकें। और चौथा ऑप्शन है उदाहरण के द्वारा नियमों का निष्पादन कर लोगों को चमत्कृत करते हैं। तो आपका पांचवें का यहाँ पे सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा कि हम तथ्यों को इकट्ठा करते हैं जिससे वस्तु की वास्तविक स्थिति की स्थिति का पता लगाया जा सके, अर्थात वस्तु किस स्थिति में है। संश्लेषण विधि में हमें हम तथ्यों को इकट्ठा करते हैं जिससे वस्तु की वास्तविक, वास्तविक स्थिति ज्ञात की ओर गमन करते हैं ताकि अवधारणा का निर्माण कर सकें। यह निगमन विधि के गुण हैं। उदाहरण के लिए के द्वारा नियम का निष्पादन कर लोगों को चमत्कृत, चमत्कृत कर देते हैं। यह आगमन विधि का गुण होता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि सार्थक अधिगम है। किस अधिगम को हम लोग सार्थक अधिगम कहेंगे? कि उद्दीपक तथा स्तर के बीच युग्मन तथा साहचर्य, वयस्कों और अधिक समय सक्षम अभ्यर्थियों का अनुकरण, दी गई दी गई सूचना का निष्क्रिय ग्रहण निजी अनुभवों के द्वारा के से ज्ञान की संरचनाओं का सक्रिय निर्वहन। तो क्वेश्चन नंबर यहाँ पे छह का सिक्स का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी है कि निजी अनुभवों से ज्ञान की संरचनाओं का सक्रिय निर्माण जो होता है यह सार्थक अधिगम की सहायता से ही होता है। एक निरंतर चलने वाली सार्वभौमिक प्रक्रिया है सार्थक अधिगम। व्यक्ति जन्म से ही सीखना प्रारंभ करता है तथा मृत्यु पर्यंत कुछ न कुछ सीखता रहता है। यदि व्यक्ति आवश्यकता अनुसार अथवा परिस्थितिवश कहीं भी किसी समय किसी से भी कुछ भी सीख सकता है। सीखने को ही हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों? सीखने को ही हम लोग लर्निंग कहते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन। आइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं कि हावर्ड गार्डनर के बहुबुद्धि सिद्धांत के अनुसार निम्नलिखित का मिलान कीजिए। एक प्रकार बुद्धि के का प्रकार है, दूसरे का अंतर्व्यवस्था है। तो संगीतात्मक, भाषिक, अंतर्व्यक्तित्व उधर आपको मिलाना है। तो जो संगीतात्मक होगा दोस्तों वो क्या बजाएगा? वो वायलिन वादक हो सकता है। भाषिक जो होगा, जो भाषा का उपयोग ज़्यादा करेगा वो क्या हो सकता है दोस्तों? वो कवि हो सकता है। अंतर्व्यक्तिक जो होगा, अंतर्व्यक्तिक दोस्तों यहाँ पे देखिए खिलाड़ी और चिकित्सक और मूर्तिकार, तो यहाँ पे देखो अंतर्व्यक्तिक आपका हो जाएगा चिकित्सक, क्या हो जाएगा? चिकित्सक हो जाएगा। और स्थानिक जो होगा दोस्तों हो जाएगा आपका मूर्तिकार। तो यहाँ हो जाएगा आपका सबसे पहले ए का हो जाएगा चार, एक होगा चार, उसके बाद बी का हो जाएगा दो, सी का एक और डी का पाँच। तो चार दो एक पाँच, ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे है दोस्तों, बंडूरा के सामाजिक अवलोकन पर आधारित अधिगम सिद्धांत में निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया होती है? तो यहाँ पे हम अधिगम सिद्धांत की बात करेंगे तो बंडूरा का जो सामाजिक अवलोकन पर आधारित अधिगम सिद्धांत है वो प्रतिधारण प्रक्रिया होती है। क्या होती है दोस्तों? वो प्रतिधारण प्रक्रिया होती है। तो आठवें का राइट आंसर हो जाएगा ए। अल्बर्ट बंडूरा एक प्रभावशाली सामाजिक संज्ञानात्मक मनोवैज्ञानिक हैं। उनकी सामाजिक शिक्षा सिद्धांत, आत्म प्रभावकारिता और उनके प्रसिद्ध बोबो डॉल प्रयोग की अवधारणा के लिए प्रसिद्ध हैं। नेक्स्ट पॉइंट पर चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षार्थी तब तक नहीं सीख सकते जब तक कोई भी शिक्षार्थी तब तक नहीं सीख पाएगा जब तक उन्हें यह पता न हो कि जो तथ्य उन्हें पढ़ाए गए हैं निकट भविष्य में उनका परीक्षण किया जाएगा। वे सीखने के लिए तैयार न हो। दैनिक आधार पर घर में उनके माता-पिता विद्यालय में उनके सीखने के बारे में नहीं पूछेंगे। उन्हें शिक्षा के सामाजिक उद्देश्यों की आवश्यकताओं के अनुरूप न पढ़ाया जाए। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे नौवे का दोस्तों राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। वे सीखने के लिए जब तक वो तैयार ना हो तब तक हम उन्हें कोई भी चीज़ सिखा नहीं सकते हैं। अर्थात जब आपका माइंड सीखने के लिए तैयार होगा तभी आप अच्छे से सीख पाएंगे। शिक्षार्थी तब तक नहीं सीख सकते जब तक सीखने के लिए तैयार न हो। सीखना या अधिगम एक व्यापक एवं सतत जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर लेंगे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर टेन।
यहाँ पर क्वेश्चन नंबर दसवां है कि सामाजिक अधिगम का सिद्धांत निम्नलिखित में से किस घटक पर बल देता है? जो सामाजिक अधिगम का सिद्धांत है वो बल देता है आपके पोषण पर। किस पर देता है दोस्तों? पोषण पे, क्योंकि सामाजिक अधिगम सिद्धांत पोषण के घटक को अधिक बल देता है। सामाजिक अधिगम सिद्धांत होता क्या है इसके बारे में हम जानते हैं कि व्यक्ति विकास की व्याख्या अल्बर्ट बंडूरा द्वारा प्रतिपादित सामाजिक अधिगम सिद्धांत के आधार पर किया गया। परिवेशीय दशाएं व्यक्तित्व विकास के को महत्वपूर्ण ढंग से प्रभावित करती हैं। बंडूरा का मानना है कि व्यक्तित्व के विकास में सामाजिक कौन कौन सा दोस्तों, सामाजिक, संज्ञानात्मक तथा प्रेरणात्मक कारक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं। इन प्रेरकों, अंतर्नोदों तथा या किसी के व्यक्तिगत जीवन के अंतर्द्वंदी के स्थान पर वर्तमान परिस्थिति में लोगों से क्रियाकलाप पर बल दिया गया है। क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां है, यह तथ्य कि बच्चों को सांस्कृतिक रूप से प्रासंगिक ज्ञान की आवश्यकता होती है निम्नलिखित में से किस व्यक्ति से संबंधित है? B F Skinner, Urie Bronfenbrenner, Lev Vygotsky और चार्ल्स डार्विन। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह के यहाँ हो जाएगा आपका दोस्तों ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा लेव वाइगोत्स्की। लेव वाइगोत्स्की ने कहा कि बच्चों को सांस्कृतिक रूप से प्रासंगिक ज्ञान की आवश्यकता होती है, जिससे बच्चे सांस्कृतिक रूप से प्रासंगिक ज्ञान के माध्यम से जीवन से जुड़ी समस्याओं का समाधान कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह है कि सहयोगी अधिगम में सहयोगी अधिगम में अधिक उम्र के प्रवीण विद्यार्थी छोटे और कम निपुण विद्यार्थियों से मदद करते हैं। इससे गहन प्रतियोगिता होती है, उच्च नैतिक विकास होता है, समूहों में द्वंद्व होता है, उच्च उपलब्धि और आत्मसम्मान विकसित होता है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उच्च उपलब्धि और आत्मसम्मान क्या होता है, विकसित होता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि जब पूर्व का अधिगम नई स्थितियों को सीखने के बिल्कुल प्रभावित नहीं करता है तो यह अधिगम का शून्य स्थानांतरण कहलाता है। अधिगम का शून्य स्थानांतरण कहलाएगा, अधिगम का निरपेक्ष स्थानांतरण, अधिगम का सकारात्मक स्थानांतरण और अधिगम का नकारात्मक स्थानांतरण। तो उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जब पूर्ण अधिगम नई स्थितियों के सीखने के बिल्कुल प्रभावित नहीं करता तो यह अधिगम का शून्य स्थानांतरण कहलाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, सृजनात्मक सृजनात्मकता मुख्य रूप से किससे संबंधित है? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यह एक अपसारी चिंतन है। सृजनात्मक मुख्य रूप से अपसारी अपसारी बहुविधन चिंतन का से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है व्यवहार का करना पक्ष में आता है। व्यवहार करना में जो करना लिखा होता है वो किसके पक्ष में आता है? तो क्वेश्चन नंबर के देखिए, सीखने के गतिक कोनेटिव क्षेत्र को, सीखने के मनोवैज्ञानिक क्षेत्र को, सीखने के संज्ञानात्मक क्षेत्र को और सीखने के भावात्मक क्षेत्र को। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, सीखने के गतिक गतिक कोनेटिव क्षेत्र को। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, बच्चे फिल्मों में दिखाए गए हिंसात्मक व्यवहार को सीख सकते हैं या निष्कर्ष निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक द्वारा किए गए कार्य पर आधारित हो सकता है? क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ये किसने कहा है? अल्बर्ट बंडूरा ने। तो बच्चों, बच्चे फिल्मों में दिखाए गए हिंसात्मक व्यवहार को सीख सकते हैं या निष्कर्ष मनोवैज्ञानिक अल्बर्ट बंडूरा द्वारा दिए गए कार्यों पर आधारित है। किसके द्वारा दिया गया कार्य दोस्तों? अल्बर्ट बंडूरा द्वारा दिया गया आधारित है। बच्चे फिल्म को देखने के अत्यधिक रुचि लेते तथा पैसा तथा जैसा फिल्म दिखाया जाता है वैसा अनुकरण करते हैं, अतः बच्चे फिल्मों में दिखाए गए हिंसात्मक व्यवहार को सीख सकते हैं। इसलिए यहाँ पे क्या किसने कहा? ये अल्बर्ट बंडूरा ने कहा है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है दोस्तों, और आप चैनल को एक बार सब्सक्राइब करके उसके बगल में लाल बटन दिख रहा होगा उसको प्रेस कर देंगे। प्रेस करने के बाद फिर आप होम पे आएंगे और उसके बाद चैनल पे जाएंगे तो वहाँ आपको या आपको ये सारी चीज़ें पीडीएफ फाइल में मिल जाएंगी। और पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर जाकर पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है कि शिक्षार्थी फैशन शो को देखकर मॉडल्स का अनुकरण करने की कोशिश करते हैं, इस प्रकार के अनुकरण को कहा जा सकता है। तो इस प्रकार के अनुकरण को हम लोग क्या कहेंगे? सामाजिक अधिगम, गौण अधिगम, सामान्यीकरण और प्राथमिक। तो हो जाएगा सत्या का बी हो जाएगा, सामाजिक अधिगम यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, क्वेश्चन नंबर एट्टीन है कि बच्चों के व्यवहार को समझने के लिए शिक्षार्थियों के घर शिक्षा विद्यार्थियों के घर के वातावरण का महत्वपूर्ण स्थान है तथा इससे प्राप्त सूचना को प्रभावशाली शिक्षा शास्त्र के निर्माण से जोड़ा जा सकता है। यह तथ्य अधिगम के विकास सिद्धांत से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर एट्टीन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यह किससे संबंधित दोस्तों? पारिस्थितिक तंत्र से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, एक अध्यापक अध्यापिका ने पाया कि एक विद्यार्थी वर्ग में बनाने में कठिनाई अनुभव कर रहा हो, उसके अनुमान लगाया गया कि वह हीरे का चित्र बनाने में भी कठिनाई अनुभव करेगा। उसने निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर आधारित होकर यह अनुमान लगाया? क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी से हो जाएगा, विकास एक व्यवस्थित क्रम में महीन में होने वाले परिवर्तन से संबंधित है। तो आपका यहाँ पे बी आंसर सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा वाइगोत्स्की के द्वारा प्रस्तावित विकास तथा अधिगम के बीच संबंध सर्वश्रेष्ठ रूप में प्रस्तुत करता है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, विकास प्रक्रिया अधिगम प्रक्रिया के पीछे रह जाती है। Question number twenty two, twenty one है, निम्नलिखित कथनों में से आप किससे सहमत हैं? इसमें किस का कौन सा कथन है जिससे आप सहमत हैं? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ट्वेंटी वन का ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, अधिगम एक सामाजिक सांस्कृतिक परिवेश में घटित होता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है कि पियाजे के सिद्धांत के अनुसार बच्चे निम्न में से किसके द्वारा सीखते हैं? उपर्युक्त पुरस्कार दिए जाने पर अपने व्यवहार में परिवर्तन करना, सही प्रकार से ध्यान लगाकर जानकारी को याद करना, समाज के अधिक योग्य सदस्यों के द्वारा उपलब्ध कराए गए सहारे के आधार पर। Question number twenty two, twenty two का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अनुकूलन की प्रक्रियाओं के आधार पर। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है दोस्तों, तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, अधिगम वक्र पठार बनता है परिपक्वता के कारण, अभिप्रेरणा के कारण, थकान के कारण और अभिरुचि के कारण। इसमें सही आंसर जो होगा आपको बताना होगा। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, थकान के कारण। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है दोस्तों कि सूझ या अंतर्दृष्टि के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है? थॉर्नडाइक, गेस्टाल्टवादी मनोवैज्ञानिक, Hogarth and Skinner. Question number twenty four का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, गेस्टाल्टवादी मनोवैज्ञानिक। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है दोस्तों ट्वेंटी फाइव है कि सीखी गई सीखी गई बात को धारण करने और पुनर्स्मरण करने में असफल होना विस्मरण है। Question number twenty five, twenty five का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, विस्मरण है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है कि सीखने, आकलन, आकलन और निर्देशन के बीच का अंतर के दृढ़ीकरण द्वारा सीखने को प्रोत्साहित करता है। क्वेश्चन ट्वेंटी सिक्स का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, के संबंधों सीखने के लिए संबंधों का आकलन, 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 आकलन और अन्वेषण के बीच संबंधी के दृढ़ को प्रभावित करता है। तो राइट आंसर होगा option number C. Question number twenty seven है कि अधिगमकर्ता का स्वनियमन का अर्थ है, अधिगमकर्ता कैसे स्वनियमन करेगा? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अपने सीखने एवं स्वयं अनुभव अन्वीक्षण करने की योग्यता के द्वारा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है दोस्तों कि सीखने के सिद्धांत के संदर्भ में स्कैफोल्डिंग की ओर संकेत करता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, सीखने में वयस्कों द्वारा अस्थायी सहयोग। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है कि बाल केंद्रित शिक्षा का समर्थन निम्नलिखित में से किस विचारक द्वारा किया गया है? Erik Erikson, Charles Darwin, B F Skinner और John Dewey. Question number twenty nine, question number twenty nine में देखिए क्या हो जाएगा दोस्तों आपका राइट आंसर यहाँ पे।
ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा जॉन डेवी के द्वारा। अब अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे हमारे द्वारा डाले गए समस्त वीडियो प्राप्त होते रहें। इसी के साथ दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टी पर चलेंगे हम लोग। क्वेश्चन नंबर तीस कहता है विद्यार्थियों के सीखने में जो रिक्तियाँ रह जाती हैं उनके निदान निदान के बाद उसमें कुछ होना चाहिए। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी का यहाँ पे थर्टी का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, समुचित उपचारात्मक कार्य के अनुसार वहाँ पे कुछ न कुछ होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है कि सीखने का वह सिद्धांत जो पूर्ण रूप से केवल अवलोकनीय व्यवहार पर आधारित है और सीखने के सिद्धांत से किस प्रकार संबंधित होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, थर्टी वन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा यहाँ पे सही, व्यवहारवादी। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है दोस्तों, साहचर्य के नियम है। साहचर्य के क्या नियम है? समानता का नियम, वैमनस्य का नियम, समीपता का नियम, ये सभी। तो क्वेश्चन नंबर बत्तीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ये सभी। और दोस्तों आज यहीं तक, इसके बाद हम लोग आगे के तीस प्रश्न और इसमें करेंगे। चलिए दोस्तों धन्यवाद, वीडियो अच्छा। दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है कि सीखने का वह सिद्धांत जो पूर्ण रूप से और केवल अवलोकनीय, मतलब अवलोकन का मतलब होता है केवल जिसे देखा जा सके, तो पूर्ण रूप से अवलोकनीय व्यवहार पर आधारित है। सीखने के इस सिद्धांत को, सीखने के ये विकासवादी सिद्धांत हैं, रचनावादी, संज्ञानवादी अथवा व्यवहारवादी सिद्धांत है दोस्तों। तो ये आपका क्या हो जाएगा, जो अवलोकन करके हम लोग जब बात करते हैं, व्यवहार को सीखते हैं, तो क्या हो जाएगा, ये व्यवहारवादी सिद्धांत हो जाएगा। तो यहाँ राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, साहचर्य के नियम है। साहचर्य का नियम क्या होता है दोस्तों? साहचर्य का नियम आपका हो जाएगा समानता का नियम होना चाहिए, वैषम्य का नियम और समीपता का नियम, ये तीनों नियम मिला लेंगे तो तीनों नियम क्या कहलाते हैं, साहचर्य का नियम। तो यहाँ सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। साहचर्य के नियम के अनुसार व्यक्ति प्राप्त ज्ञान का उपयोग, जो ज्ञान प्राप्त करता है उसका उपयोग कहाँ करेगा, अन्य परिस्थितियों में करते हैं। कहाँ पे दोस्तों, अन्य परिस्थितियां जो होंगी वहां पर इसका उपयोग वो करता है। या सहचार्य उद्दीपन के वस्तु में, वस्तु के प्रति भी करने लगता है। इस नियम के अंतर्गत समानता का नियम, वैषम्य का नियम तथा समीपता तीनों का नियम आता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री होगा, गेट्स के अनुसार अनुभव द्वारा व्यवहार में परिवर्तन ही, गेट्स के अनुसार अनुभव द्वारा व्यवहार में परिवर्तन क्या है? जब कभी हमने आपको बताया था कि जब व्यवहार में कोई परिवर्तन होगा तो व्यवहार परिवर्तन तभी होगा जब वो व्यक्ति क्या करेगा, सीखने का प्रयास करेगा, तभी उसके व्यवहार में परिवर्तन होगा। तो यहाँ राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, सीखना। सीखना एक प्रक्रिया है, आप सब जानते हैं कि सीखना क्या है, एक प्रक्रिया है, कोई परिणाम नहीं है।
यह और सीखना हमेशा जीवन पर्यंत चलने वाली एक प्रक्रिया है, क्योंकि व्यक्ति जीवन भर कुछ न कुछ सीखता रहता है और अपने अनुभव को ग्रहण करके उस अनुभव को जब आत्मसात करता है तो वही उसके सीखे हुए कार्य कहलाते हैं और वही उसका सीखना कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, question number thirty four. Question number thirty four है दोस्तों, सामान्य से विशेष की तर्क प्रक्रिया निम्नलिखित में से कौन सी पद्धति में है? पहले हम क्या करेंगे, सामान्य अवस्था से किधर जा रहे हैं दोस्तों, विशेष की अवस्था, विशेष की तरफ जा रहे हैं, तो प्रक्रिया कौन सी है? यह प्रक्रिया आपकी होगी निगम, निगमनात्मक प्रक्रिया होगी। क्या होगी दोस्तों? निगमनात्मक प्रक्रिया, क्योंकि निगमन विध उसी विधि को कहते हैं जिसमें सामान्य से विशिष्ट की ओर अथवा सामान्य नियम से विशिष्ट उदाहरण की ओर बढ़ा जाता है। इस विधि का प्रयोग करते समय शिक्षक को चाहिए कि वो बालक के सामने पहले किसी सामान्य वस्तु को प्रस्तुत करे, उसके बाद उसके उदाहरण को प्रस्तुत करे, तो क्या हो जाएगा, ये निगमनात्मक हो जाएगा। जैसे हम लोग मैथ में करते हैं तो मैथ में हमारे को क्या होता है, पहले सूत्र को हम लोग पता कर लेते हैं कि सूत्र जैसे मान लीजिएगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर है, अगर इसको करते हैं तो पहले क्या करें, हमने सिंपल से लिखा ए प्लस बी का होल स्क्वायर। अब इसको जब निगमन करेंगे तो निगमन करने के लिए हमको इसके अन्य प्रोसेस पे जाना होगा। तो यहाँ राइट आंसर क्या होगा आपका, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, निगमनात्मक। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, सृजनशीलता मौलिक मौलिक परिणामों को अभिव्यक्त करने की मानसिक प्रक्रिया है, ये कथन किसका है? सृजनशीलता मौलिक परिणामों को अभिव्यक्त करने की प्रक्रिया है, यह कथन किसका है दोस्तों? तो आपको पता होना चाहिए कि सृजनशीलता के बारे में सबसे ज्यादा जो बात किया है तो बात करने वाले वैज्ञानिक हैं कौन? Crow and Crow. Crow and Crow नामक वैज्ञानिक ने सबसे ज्यादा सृजनशीलता बात किया, तो आपका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, क्रो एंड क्रो। सृजनशीलता या कथन, सृजनशीलता मौलिक परिणामों को अभिव्यक्त करने का मानसिक क्रिया, यह कथन क्रो एंड क्रो का है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, प्रयास और भूल का सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? ट्रायल एंड एरर का सिद्धांत का प्रतिपादन किया था थॉर्नडाइक नामक वैज्ञानिक ने। किसने किया था? थॉर्नडाइक नामक वैज्ञानिक ने। और इस सिद्धांत के अनुसार यह होता है कि जब हम कोई कार्य करते हैं तो उसमें पहले हमसे क्या होती है, गलतियां होती हैं। गलतियां होने के बाद हम उसी कार्य को और बात करेंगे, कई बार करेंगे तो जो गलतियां होंगी उसे सुधारेंगे और अपने कार्य को आगे बढ़ाएंगे, तो हमसे क्या हो जाएगा, वहाँ पे हम उस कार्य को अच्छे संपन्न कर पाएंगे। और यह प्रक्रिया प्रयास और भूल के द्वारा होती है, जिसको किसने बताया, थॉर्नडाइक ने बताया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है दोस्तों कि सीखने के पठार के निराकरण के लिए क्या नहीं करना चाहिए, अर्थात जो सीखने का पठार है उसको समाप्त करने के लिए हमको क्या नहीं करना चाहिए। सीखने वाले को प्रेरित और प्रोत्साहित करना चाहिए, सीखने की अच्छी विधि का प्रयोग करना चाहिए, उसे दंडित करना चाहिए, इन इनके कारणों का अध्ययन करना चाहिए। तो दोस्तों, कभी भी दंड का प्राविधान सीखने की प्रक्रिया में सहायक नहीं हो सकता। अगर आपको सीखने के पठार को हटाना है तो हमें उसे दंडित करना भूल जाना होगा। जैसे जब कभी किसी भी बालक को आप कोई चीज़ सिखाना चाहते हैं तो उसे जब प्यार से सिखाएंगे तो अच्छे से सीख लेता है, लेकिन जब उसे मार मार के साथ दंड देकर सिखाते हैं तो वह व्यक्ति, वह बच्चा, वह बालक उसे अच्छे से नहीं सीख पाता, क्योंकि उसके अंदर पहले से कुछ भय व्याप्त हो जाता है। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Question number thirty eight है, जिस वक्र रेखा में प्रारंभ में सीखने की गति तीव्र होती है और बाद में क्रम संबंध हो जाती है, उसे कौन सा वक्र कहते हैं? उन्नतोदर वक्र कहेंगे या नतोदर वक्र कहेंगे, मिश्रित वक्र रेखा कहेंगे, वक्र रेखा नहीं कहेंगे। तो देखिए दोस्तों, ये जैसे मान लीजिए अगर हम कुछ निकालते हैं और ये हमारा अगर हम एक चार्ट बनाते हैं या ग्राफ बनाते हैं तो ग्राफ में क्या है, शुरू में तो उसकी सीखने प्रक्रिया क्या है, तेज है, फिर बाद में क्या हो जाएगी, धीमी हो जाएगी। तो इस तरह का जो वक्र बनता है दोस्तों, उस वक्र को हम लोग क्या कहते हैं, उन्नतोदर वक्र कहते हैं। ये कौन सा वक्र है दोस्तों, कॉन्वेक्स वक्र होता है या उन्नतोदर वक्र। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, अनुबंधन की प्रक्रिया में प्रथम सोपान निम्नांकित में से कौन सा है? अनुबंधन की जब प्रक्रिया संपन्न होती है तो पहला सोपान क्या है, उत्तेजना, आवृत्ति, सामान्यीकरण, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। जब हम किसी भी चीज को अनुबंधित करते हैं, देखते हैं, सीखने की कोशिश करते हैं, तो सबसे पहले हम क्या होते हैं, उत्तेजित होते हैं। उत्तेजित होते हैं तो उत्तेजित होने पे हम उसके प्रथम सोपान को गिनेंगे, उन किसके, अनुबंधन को, क्योंकि हमको वहां से सीखने की एक स्ट्रांग मोटिवेशन प्राप्त होता है, और जिसे हम लोग क्या कहेंगे, उत्तेजन, उत्तेजना कहते हैं। Question number question number forty है दोस्तों कि बच्चे किस प्रकार से सीखते हैं, नीचे दिए कथनों में से कौन सा इस प्रकार के विषय में सही नहीं है। याद रखिए क्या है, सही नहीं पूछ रहा है। तो बच्चे तब सीखते हैं जब वे संज्ञानात्मक रूप से तैयार होते हैं। बच्चे अनेक प्रकार से सीखते हैं। बच्चे सीखते हैं क्योंकि वे स्वाभाविक रूप से प्रेरित होते हैं। बच्चे केवल कक्षा में सीखते हैं। तो यहाँ पर देखिए जो सही नहीं है वो आपका राइट आंसर क्या होना चाहिए, डी होना चाहिए, क्योंकि बच्चे केवल कक्षा में नहीं सीखते हैं, बच्चे कक्षा से ज़्यादा अपने घरों में सीखते हैं, अपने मम्मी पापा, माता पिता को, भाई बहन को या अपने परिवार में रहने वाले अन्य व्यक्तियों को देखकर सीखते हैं। उसके बाद वो बाहर निकलते हैं समाज में, फिर समाज में सीखते हैं, उसके बाद जाके वो कक्षा में सीखते हैं। तो यहाँ राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, क्योंकि पूछा गया है कि बच्चे किस प्रकार से सीखते हैं, इसमें कौन सा कथन गलत है अर्थात सही नहीं है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है दोस्तों कि एक शिक्षिका अपने आप से अपने आप से कभी भी प्रश्नों के उत्तर नहीं देती, वह अपने विद्यार्थियों को उत्तर देने के लिए कहती है या समूह चर्चाएं और सहयोगात्मक अधिगम अपनाने के लिए प्रोत्साहित करती है, या उपागम किस सिद्धांत पर आधारित है। तो आपको बताना होगा। तो दोस्तों यहाँ देखिए चार ऑप्शन दिए हैं, चारों ऑप्शन में आपको बताना है कि सही ऑप्शन कौन सा है। कि जब वो शिक्षिका क्या करती है अपने विद्यार्थियों को उत्तर देने के लिए या फिर समूह की चर्चाएं और सहयोग करती है, तो अर्थात वो शिक्षिका सभी बच्चों की सक्रिय भागीदारिता चाहती है और इस वजह से उसका उत्तर क्या हो जाएगा? सक्रिय भागीदारिता होगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा सीखने का क्षेत्र है? इसमें सीखने का क्षेत्र कौन सा है? व्यावसायिक, अनुभाविक, भावात्मक और आध्यात्मिक। तो यहाँ देखिए, जब सीखने का क्षेत्र है तो जो हम जो अनुभव जो करेंगे दोस्तों, अनुभव करके ही सीखते हैं, तो यहाँ राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, सीखने का क्षेत्र अनुभाविक होता है। सीखने एक प्रक्रिया है जिसमें अनुभव एवं प्रशिक्षण के द्वारा व्यवहार में अस्थायी अथवा अस्थायी, व्यवहार में क्या हो जाएगा? अस्थायी परिवर्तन होगा या फिर क्या होगा? अस्थायी परिवर्तन होगा दोस्तों। और यही अस्थायी परिवर्तन को ही हम लोग क्या कहते हैं? सीखने का कार्य कहते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है कि एक शिक्षिका पाठ्य पुस्तक, एक शिक्षिका पाठ्य वस्तु और फल सब्जियों के कुछ चित्रों का प्रयोग करती है और अपने विद्यार्थियों से चर्चा करती है। विद्यार्थी इस जानकारी को अपने पूर्व ज्ञान से जोड़ते हैं और पोषण की संकल्पना को सीखते हैं। यह उपागम किस पर आधारित है? ज्ञान के निर्माण पे, अधिगम के शास्त्रीय अनुबंधन पे, पुनर्बलन के सिद्धांत पे और अधिगम के सक्रिय। तो दोस्तों यह जो प्रक्रिया है यह किस पे आधारित हो जाएगी? जब वो अपने पूर्व ज्ञान का उपयोग करते हैं विद्यार्थी, तो पूर्व ज्ञान का उपयोग करने वाला वो अपने ज्ञान का क्या कर रहे हैं? निर्माण कर रहे हैं, क्योंकि उसी पूर्व ज्ञान के आधार पर ही उनसे पोषण की संकल्पना को बताया गया है और यह उपागम जो हो जाएगा ज्ञान के निर्माण का निर्माण पर आधारित हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है कि अधिगम का क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया है? तो आप सब जानते हैं इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए? ऑप्शन नंबर डी होना चाहिए, स्किनर। क्रिया प्रसूत सिद्धांत का क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत किसने दिया दोस्तों? तो राइट आंसर क्या है? स्किनर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव चलेंगे। बंडूरा कथन है कि बच्चे प्रतिक्रियाएं प्रति, बच्चे प्रतिक्रियाएं प्रतिमानीकरण द्वारा सीखते हैं, जिसको अभ्यास द्वारा सीखना कहते हैं, अंतर्दृष्टि के द्वारा सीखना कहते हैं, निरीक्षणात्मक अधिगम कहते हैं या पुरस्कार द्वारा सीखना कहते हैं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, वो निरीक्षणात्मक निरीक्षणात्मक अधिगम के द्वारा सीखते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि जो प्रतिक्रिया करेगा कोई भी बच्चा तो वो क्या करेगा? अपने प्रतिमान को देख के करेगा, अर्थात जो सीखा है उसके अनुसार वो प्रतिक्रिया करेगा, और जो प्रतिक्रिया करेगा तो क्या होगा? निरीक्षण करेगा। वो निरीक्षण करने के बाद यहाँ पे क्या हो जाएगा? राइट आंसर आपका निरीक्षण निरीक्षणात्मक अधिगम, क्यों निरीक्षण करने के बाद ही वो किसी सिद्ध किसी निष्कर्ष पर पहुंचेगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स है कि अधिगम स्थानांतरण के द्वितत्व सिद्धांत के प्रवर्तक कौन थे? द्वितत्व का सिद्धांत अधिगम स्थानांतरण का किसने दिया है? तो दोस्तों द्वितत्व सिद्धांत यहाँ पे दिया है आपके स्पीयरमैन साहब ने। किसने दिया है? स्पीयरमैन साहब ने। इनका सिद्धांत ये है कि बुद्धि के संरचना दो तत्वों से होती है। बुद्धि की संरचना किससे होती है? दो तत्वों से। एक होती है जनरल फैक्टर, एक होगा जी फैक्टर जिसे हम लोग क्या कहते हैं, सामान्य फैक्टर कहते हैं, और दूसरा होगा आपका एस फैक्टर जिसे स्पेशल फैक्टर कहते हैं, एस फैक्टर। तो ये दो क्या है यहाँ पे आपके दो तत्व हैं, एक क्या है जी तत्व, एक है एस फैक्टर। एक जी फैक्टर एस फैक्टर दोनों को किसने दिया? स्पीयरमैन ने। और स्पीयरमैन कहाँ के निवासी दोस्तों? तो स्पीयरमैन कहाँ के थे? ब्रिटेन के निवासी थे। कभी कभी क्वेश्चन ऐसा भी आ जाता है कि कौन सा वैज्ञानिक कहाँ का रहने वाला है। तो क्वेश्चन नंबर 46 के बाद चलेंगे 47 पे कि सीखी हुई बात को सीखी हुई बात को स्मरण रखने या पुनः स्मरण करने की असफलता क्या कहलाती है? पुनः स्मरण, विस्मृत, संवेदना और भूल स्मृति। तो आप देखिए पुनः स्मरण मतलब क्या होता है दोस्तों? रिमेंबर हो जाएगा, क्योंकि सीखी बात को क्या करना, स्मरण रखने पर या पुनः स्मरण, फिर से स्मरण करने की बात करेगा तो क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर विस्मृत हो गया, क्योंकि पुनः स्मरण में क्या हो रहा है, विफलता हो रही है, असफलता हो रही, वो फिर से याद नहीं कर पा रहा, मतलब वो भूल गया है, तो उसके विस्मृत में आ जाएगा। यहाँ पे ये सीखने का प्रभाव नियम कहलाता है, और ये नियम किसने दिया है दोस्तों? सीखने का प्रभाव नियम आपको पता होना चाहिए कि थॉर्नडाइक नामक महान वैज्ञानिक हुए, इन्होंने इस नियम को प्रतिपादित किया। Question number next, question number 48 है दोस्तों कि किस व्यवहारवादी का मानना है कि अन्य व्यवहारों की भांति भाषा भी क्रिया प्रसूत अनुबंधन द्वारा सीखी जाती है? तो क्वेश्चन नंबर 48 का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। किसने? स्किनर ने। किसने किया है दोस्तों? स्किनर ने। स्किनर के बुक है the behaviour of organism, book का नाम लिख लीजिए, द बिहेवियर ऑफ ऑर्गेनिज्म. ये किसकी बुक है? बी एफ स्किनर की है, और इन्होंने इसमें क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत के बारे में बताया है, और ये क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत के अनुसार भाषा भी क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत के अनुसार सीखी जा सकती है। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 49, अधिगम में प्रयत्न व भूल के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है? प्रयत्न एवं भूल के सिद्धांत का प्रतिपादन अधिगम में किसने किया है? तो आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, क्या हो जाएगा? थॉर्नडाइक। क्या हो जाएगा दोस्तों? थॉर्नडाइक ने। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 50 पे चलेंगे हम लोग। बच्चों में सीखी गई निस्सहायता का कारण क्या है? बच्चे जो निस्सहायता का सीखते हैं उसका कारण क्या है कि इस व्यवहार को अर्जित कर लेना कि वे सफल नहीं हो सकते, कक्षा गतिविधियों में प्रति कठोर निर्णय, अपने अभिभावकों की अपेक्षाओं के साथ तालमेल न बना पाना, अध्ययन को गंभीरता पूर्व, पूर्वक न लेने हेतु नैतिक निर्णय। तो क्या है निस्सहायता, अर्थात उनकी सहायता नहीं हो पा रही है, तो क्या कहेंगे कि इस व्यवहार को अर्जित कर लेने की वे सफल नहीं हो सकते, वे मान लेते हैं कि हम सफल नहीं होंगे, इसलिए वो कार्य करना या सीखने की प्रक्रिया अपनी बंद कर देते हैं और उनका अधिगम अच्छे से नहीं हो पाता है। क्वेश्चन नंबर 51, एक बच्चा अतीत की समान परिस्थितियों में की गई अनुक्रियाओं के आधार पर, मतलब अतीत मतलब हो गया पहले उसने कोई प्रक्रिया की होगी, उसके आधार पर नई स्थिति के प्रति अनुक्रिया करता है, अर्थात उसने पहले सीखा हुआ था और सीखने के बाद क्या हुआ, नई प्रक्रिया प्रतिक्रिया करेगा, तो यह किससे संबंधित है? तो हो जाएगा आपका सीखने के प्रभाव के नियम से। राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सीखने के प्रभाव के नियम से। और इस, ये भी किसने बताया है, ये थॉर्नडाइक महाराज ने बताया। क्वेश्चन नंबर 52 पे चलेंगे। क्वेश्चन नंबर दोस्तों थर्टी टू, फिफ्टी टू है कि सीखने के अंतःदृष्टि सिद्धांत को किसने बढ़ावा दिया है? सीखने के अंतःदृष्टि सिद्धांत का बढ़ावा गेस्टाल्टवादी सिद्धांत वैज्ञानिकों ने दिया है। किसने दिया है? गेस्टाल्टवादी सिद्धांतों ने दिया, जिसमें कोफ्का, कोहलर और वर्दीमन, ये तीन वैज्ञानिक हैं। कौन? फोपका, ये फोपका, कोहलर तथा वर्दीमर, ये तीन वैज्ञानिक हैं। ये तीनों वैज्ञानिक ने मिलकर क्या है, गेस्टाल्टवादी सिद्धांत प्रतिपादन किया है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है दोस्तों कि एक शिक्षिका अपने शिक्षार्थियों की इस रूप में मदद करना चाहती है कि वे एक स्थिति की अनेक दृष्टिकोणों की सराहना कर सकें। वह विभिन्न समूहों में एक स्थिति पर वाद विवाद करने के अनेक अवसर उपलब्ध कराती है। वाइगोत्स्की के परिप्रेक्ष्य के अनुसार उसके शिक्षार्थी विभिन्न दृष्टिकोणों को क्या करेंगे, विभिन्न दृष्टिकोणों को सीख पाएंगे या नहीं सीखेंगे? तो इसमें आपको बताना होगा कि वो विभिन्न दृष्टिकोणों को क्या कर पाएंगे यहाँ पे, और अपने तरीके से उस स्थिति को अनेक परिप्रेक्ष्य में विकसित करेंगे। तो पहले तो जो स्थिति है उसे अगर बच्चे आत्मसात करेंगे उसका, तो आत्मसात करने के बाद ही बता पाएंगे कि वह दृष्टिकोण उनका जो उस परिप्रेक्ष्य के अनुसार है वो कैसा है। ठीक है दोस्तों, तो राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, आत्मसात करने के लिए। क्वेश्चन नंबर 54, सीता ने हाथ से दाल और चावल खाना सीख लिया। सीता एक लड़की है जिसने हाथ से दाल और चावल खाना सीख लिया है। जब उसे दाल और चावल दिए जाते हैं तो वह दाल चावल मिलाकर खाने लगती है। उसने चीज़ों को करने के लिए अपने स्कीमा में दाल और चावल खाने को अंगीकार कर लिया है, समायोजित कर लिया है, अनुकूलित कर लिया है और समुचितता कर लिया है। क्वेश्चन नंबर 54 का यहाँ पे राइट आंसर क्या होना चाहिए? उसने अपने आप को दाल चावल खाने के लिए क्या कर लिया, एडॉप्टेड कर लिया, अर्थात अनुकूलित कर लिया है। क्वेश्चन नंबर 55 है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 55 है कि सीखने की तत्परता की ओर संकेत करती है। सीखने की तत्परता सीखने के सत्या साध साधक में शिक्षार्थियों का वर्तमान संज्ञानात्मक स्तर की ओर क्या करती है, संकेत करती है। राइट आंसर होगा option number C. Question number 56 है, निम्न में से कौन सी सीखने की शैली का एक उदाहरण है? सीखने की शैली का उदाहरण पूछा जा रहा है दोस्तों। चाक्षुष है, संग्रहण है, तथ्यात्मक और स्पर्श संबंधी। क्वेश्चन नंबर 56 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, चाक्षुष से। चाक्षुष मतलब क्या होता है, देखना। क्या होता है दो, दोस्तों, देखना। तो कभी जब हम दूसरों को कोई कार्य करते देखते हैं तो हम उसे सीखने की प्रक्रिया उसको हम लोग क्या करते हैं, सीख लेते हैं। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे right answer option number A हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 57 है, जब बच्चे एक अवधारणा को सीखते हैं और उसका प्रयोग करते हैं तो अभ्यास उनके द्वारा की जाने वाली त्रुटियों को कम करने में मदद करता है। यह विचार किसने दिया है? तो यह विचार दिया है थॉर्नडाइक ने। किसने? थॉर्नडाइक ने, क्योंकि ये देखिए त्रुटि और या क्या हो गया, प्रयास और त्रुटि के माध्यम से इन्होंने यहाँ सीखने का कारक हो रहा है। तो प्रयास और त्रुटि का सिद्धांत किसने दिया? थॉर्नडाइक ने। क्वेश्चन नंबर 58 है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन सा कारक अधिगम को सकारात्मक प्रकार से प्रभावित करता? तो यहाँ देखिए राइट आंसर क्या हो जाएगा? अर्थपूर्ण संबंध। अर्थपूर्ण संबंध अधिगम को क्या करता है? सकारात्मक ढंग से प्रभावित करता है। क्वेश्चन नंबर 58 के बाद 59 है दोस्तों, सीखे हुए ज्ञान कौशल या विषय का अन्य परिस्थितियों में उपयोग करने को कहते हैं। जब किसी हम सीखे हुए ज्ञान का या कौशल का किसी अन्य परिस्थिति में उपयोग करते हैं तो हो जाएगा आपका सीखने का स्थानांतरण हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों? सीखने का स्थानांतरण। और सीखने का स्थान मतलब हम उसका कहीं ना कहीं उपयोग करेंगे। Question number next last question दोस्तों, साठवां क्वेश्चन है कि स्मृति सीखी हुई वस्तु का सीधा उपयोग है, यह उपरोक्त कथन किस वैज्ञानिक का है? तो यह उपरोक्त कथन किसका दोस्तों? वुडवर्थ का है। दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक।